हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि हिंदुइज्म जो कि ओरिजिनली वेदों पर बेस्ड है, उसमें समय के साथ उपनिषद, वेदांत सूत्रों, आर्यंकाज और पुराण आदि को भी वही जगह दे दी गई जो कि वेदों की है। और हमने ये भी देखा कि 1875 के आसपास Dayanand Saraswati जी ने बैक टू वेदास की कॉल दी और कहा कि जो लोग वेदों को मानते हैं वो हैं आर्य, और जो लोग वेदों के अलावा पुराण आदि को भी मानते हैं वो हैं सनातनी हिंदू। और इसके तुरंत बाद 1875 में ही Dayanand Saraswati जी ने Arya Samaj की स्थापना कर दी। जिन लोगों पर बैक टू वेदास कॉल का असर हुआ था उन्होंने तुरंत Arya Samaj को ज्वाइन कर लिया, जो कि पूरी तरह से वेदों पर बेस्ड था। ब्रह्मो समाज की तरह Arya Samaj भी मोनोथीज्म यानी सिंगल गॉड के कंसेप्ट को मानता है। Arya Samaj का लिटरल मीनिंग है सोसाइटी ऑफ नोबल्स, और Arya Samaj की सबसे पहली ब्रांच बॉम्बे में स्टैब्लिश की गई। बट शुरुआती समय में सबसे ज़्यादा ग्रोथ Arya Samaj को पंजाब में देखने को मिला, इसीलिए Arya Samaj का हेडक्वार्टर उस समय के पंजाब के लाहौर में स्टैब्लिश किया गया। Arya Samaj के हर एक सदस्य को वेदों को पढ़ना और जानने का हक था, चाहे वो आदमी हो या औरत या फिर किसी भी क्लास से हो। हर कोई वेद पढ़ सकता था और डिस्कशंस में पार्टिसिपेट कर सकता था। बट Arya Samaj के हर एक मेंबर को 10 नियम फॉलो करने ज़रूरी थे और ये 10 के 10 नियम फॉलो करने ही होंगे, इसमें कोई चॉइस नहीं है। चलिए इन 10 नियमों को देखते हैं। पहले 3 नियम Arya Samaj के कोर डॉक्ट्रिन को दर्शाते हैं और कहते हैं कि हर एक आर्य समाजी का भगवान पर अटूट विश्वास होना चाहिए। वही है ट्रू नॉलेज का प्राइमरी सोर्स, और इस पूरे संसार में सिर्फ एक वही है जिसकी पूजा की जा सकती है। बट पूजा मूर्ति बनाकर नहीं, क्योंकि भगवान की कोई फॉर्म नहीं है। इसके अलावा वेदों की डिविनिटी और अथॉरिटी को भी कोर प्रिंसिपल्स का पार्ट बनाया गया। अब इसके बाद जो नेक्स्ट 7 पॉइंट्स हैं वो Arya Samaj के रिफॉर्मेटिव एम्बिशंस को दर्शाते हैं, जिसमें कुछ गोल Arya Samaj as a whole से संबंधित हैं और कुछ Arya Samaj मेंबर्स के लिए हैं। फॉर एग्जाम्पल हम देख सकते हैं कि पॉइंट 6 Arya Samaj के प्राइम ऑब्जेक्टिव को दर्शाता है, जो ये है कि पूरे वर्ल्ड के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं ताकि सभी के लिए फिजिकल, स्पिरिचुअल और सोशल प्रॉस्पेरिटी लाई जा सके। और बाकी के प्रिंसिपल्स यहाँ बताते हैं कि इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए मेंबर्स को क्या करना है। हमेशा रेडी रहना है ट्रुथ को अपनाने के लिए और अनट्रुथ को छोड़ने के लिए। Arya Samaj के हर एक मेंबर को अपने एक्ट से पहले ये देखना है कि जो वो काम करने जा रहे हैं वो धर्म अनुसार है या नहीं, यानी वो जो भी करेंगे सबसे पहले इसका गहन अध्ययन करेंगे कि क्या वो सही है या नहीं। सबको लव और जस्टिस से ट्रीट करना है। इन प्रिंसिपल्स में एक आर्य समाजी को अपने इंडिविजुअल वेलबींग से पहले पूरी मानव जाति के वेलबींग के बारे में सोचने के लिए कहा गया है और कहा गया है कि दूसरों का अपलिफ्टमेंट अगर करोगे तो उसी में ही आपकी प्रोग्रेस जुड़ी हुई है। इग्नोरेंस हटाओ, नॉलेज को प्रमोट करो। हम देख सकते हैं कि जितने भी नियम हैं वो बहुत ही सिंपल हैं, सबको समझ आने वाले हैं।
ऊपर से Dayanand Saraswati जैसा महान व्यक्तित्व जो पूरे देश में घूम घूम कर इन प्रिंसिपल्स का प्रचार कर रहे थे, तो Arya Samaj का ग्रोथ तो निश्चित ही था। नॉर्थ वेस्ट इंडिया और नॉर्थ इंडिया में Arya Samaj की ब्रांचेस खुलती चली गई। लाखों की तादाद में लोग उनसे जुड़ने लगे। इनफैक्ट बहुत सारे लोग जो ब्रह्मो समाज से जुड़े हुए थे वो भी ब्रह्मो समाज को छोड़कर Arya Samaj से जा मिले। हमने देखा कि 1875 में Arya Samaj की पहली ब्रांच खुली थी बॉम्बे में और 1883 तक, यानी जब तक Dayanand Saraswati जीवित रहे, इन आठ सालों में टोटल 131 ब्रांचेज ओपन हो चुकी थी, जिसमें 74 ब्रांचेज जो थी वो यूपी में ओपन हुई थी और 35 ब्रांचेज पंजाब में। Arya Samaj ने कई तरह से समाज सुधार कार्यों में अपना कंट्रीब्यूशन दिया, जैसे कि किसी भी क्राइसिस के समय, चाहे वो फ्लड्स हो, फेमाइंस हो या फिर अर्थक्वेक्स, Arya Samaj ने हमेशा इन क्राइसिस में लोगों की हेल्प की है। इसके अलावा इन्होंने डीएवी स्कूल्स की चेन खोली थी, जो कि आज भी इंडिया के अच्छे स्कूल्स में गिने जाते हैं। यानी एजुकेशन के माध्यम से भी Arya Samaj की ये कोशिश रही है कि समाज में चेंज लाया जा सके। इन स्कूल्स में इंडियन और वेस्टर्न थॉट्स दोनों को प्रमोट किया जाता है। और इसी के साथ साथ क्रिश्चियन और इस्लाम से हिंदू सोसाइटी को बचाने के लिए इन्होंने शुद्धि मूवमेंट की शुरुआत की, जिसमें उन लोगों को वापस से हिंदुइज्म में कन्वर्ट किया गया जो पहले हिंदू ही थे, बट किसी दबाव या लालच की वजह से उन्हें इस्लाम या क्रिश्चियनिटी को अपनाना पड़ा था। और ये एक पॉइंट है जिसकी वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन को एक कम्युनल ऑर्गेनाइजेशन की तरह से भी देखा जाता है। जहाँ Dayanand Saraswati जी के बहुत सारे फॉलोअर्स थे, तो उनके दुश्मन भी कम नहीं थे। हर एक रिलीजन की इन्होंने खुले मंचों से आलोचना की थी। कई बार इन पर जानलेवा हमले भी हो चुके थे और अंत में 1883 में ऐसे ही एक जानलेवा हमले में इनकी मृत्यु हो गई। हुआ क्या कि जिस घर में ये ठहरे हुए थे उसी के नौकर को किसी ने पैसे देकर दूध में कांच के टुकड़े मिलवा दिए थे और इस दूध को पीने के बाद Dayanand Saraswati जी की हालत लगातार बिगड़ती चली गई और कुछ ही दिनों में उनकी मृत्यु हो गई। बट इनकी मृत्यु के बाद लाला लाजपत राय, लाला हंसराज और स्वामी श्रद्धानंद के नेतृत्व में Arya Samaj तेजी से बढ़ता रहा। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.